Hello guys and welcome back to Shikha classes. इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि cell को किसने डिस्कवर किया था, प्लस cell से रिलेटेड कुछ और डिस्कवरी हम देखेंगे, जैसे कि nucleus को किसने डिस्कवर किया था, किस ईयर में डिस्कवर किया था। तो ये सारे कुछ डेट्स एंड इवेंट्स हम इस वीडियो में देखेंगे। बेसिकली मैं ये वीडियो बना रही हूँ साइंस क्लास का जो चैप्टर है the fundamental unit of life, उससे रिलेटेड ये उसका थर्ड वीडियो है। जैसा कि मैंने आपको पुराने वीडियोस में भी बताया था, मैं छोटे-छोटे वीडियोस बना करके पूरा चैप्टर कवर कर दूंगी, स्पेशली एनसीईआरटी को फॉलो करते हुए, और इस सारे वीडियोस को मैं एक प्लेलिस्ट में डालूंगी जिसका नाम होगा the fundamental unit of life class 9। First of all हम सब जानते हैं कि cell को पहली दफ़ा किसने डिस्कवर किया, that was Robert Hooke in the year 1665। और किस चीज़ में? कॉर्क के एक स्लाइस में। कॉर्क स्लाइस क्या होता है ये आप फर्स्ट वीडियो देख लो तो आपको समझ में आ जाएगा। और किस चीज़ के थ्रू? तो प्रिमिटिव microscope, मतलब एक basic microscope, not through a developed advanced compound microscope के थ्रू बिल्कुल भी नहीं, एक सिंपल प्रिमिटिव सा microscope जो उन्होंने खुद डिज़ाइन किया था। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कॉर्क cells डेड cells होते हैं, तो Robert Hooke ने पहली दफ़ा cells को जो देखा था वो डेड cells को देखा था। लिविंग cells को सबसे पहले जिसने देखा था वो था 9 साल बाद, 1665 के 9 इयर्स बाद, यानी कि 1674। नाम था उनका Leeuwenhoek, और उन्होंने इन free living cells को पॉन्ड वाटर में देखा था। Leeuwenhoek ने जो पॉन्ड वाटर में free living cells को देखा था वो अपने थोड़े एडवांस्ड microscope के थ्रू देखा था। Robert Hooke का प्रिमिटिव microscope था, उससे थोड़ा एडवांस्ड हुआ microscope, तब उन्होंने जाके free living cells को देखा। फिर 1831 में Robert Brown ने nucleus को पहली दफ़ा देखा। तो जाहिर सी बात है जैसे जैसे समय बीत रहा था microscope और भी एडवांस्ड हो रहे थे, तो हम और भी छोटी चीज़ों को देख रहे थे, क्योंकि nucleus cell का एक पार्ट है, तो यानी कि वो cell से भी काफ़ी छोटा होगा। तो जब एडवांस हुआ थोड़ा microscope, उसकी फोकस करने की कैपेसिटी बढ़ी, तब जाकर के Robert Brown ने nucleus को डिस्कवर किया। और फिर 1831 के 8 इयर्स के बाद यानी 1839 में Purkinje ने protoplasm वर्ड को कॉइन किया। किस चीज़ के लिए उन्होंने protoplasm वर्ड को यूज़ किया, जो हम आज भी यूज़ करते हैं? Cell के अंदर जो फ्लूइड कंटेंट है दैट इज protoplasm, मतलब जो cell मेम्ब्रेन होता है, जो cell का बाउंड्री होता है cell मेम्ब्रेन, उसके अंदर जो भी फ्लूइड है दैट इज protoplasm. अब देखते हैं cell theory क्या होता है। Cell theory वो थ्योरी है जिसमें कि दो जर्मन biologists थे, Schleiden एंड Schwann, जिन्होंने ये पहली दफ़ा कहा था कि cell is the Basic unit of life and all living things, that is all plants and all animals are made up of cells. मतलब कि जितने भी प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं वो सेल ही उनका बेसिक यूनिट है, वो सभी छोटे-छोटे cells से मिलकर के एक बड़ा ऑर्गेनिज्म खड़ा होता है, चाहे वो एलिफेंट ही क्यों ना हो, इतना बड़ा ऑर्गेनिज्म, पर फिर भी वो छोटे-छोटे cells से ही मिलकर के बना है। यानी कि लिविंग थिंग्स जो भी हैं उनका स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल जो बेसिक यूनिट है दैट इज सेल. ये ही cell theory कहलाता है जो कि इन दो जर्मन biologist ने दिया था। यहाँ पे आप देख लीजिए दोनों के नाम भी दिए हैं और उनका जो ब्रैकेट में किस ईयर में उन्होंने किया था वो भी मेंशन्ड है। इसका प्रोनाउंसिएशन होता है, मैं फिर से रिपीट करती हूँ, Schleiden एंड Schwann. फर्दर एक दूसरे biologist थे Virchow, जिन्होंने 1855 में cell theory को एक्सपैंड किया और ये फर्दर बोला कि जो उन लोगों ने कहा वो तो सही है ही, उसके साथ साथ एक बात और कहनी चाहिए cell theory में कि जितने भी cells होते हैं वो pre-existing cells से ही निकलते हैं, कहीं ऊपर से cells नहीं आ जाता, जो pre-existing cells है उसी से नए cells तैयार होते हैं। फिर 1940 में electron microscope का आविष्कार हुआ और उसके बाद तब फाइनली हम सेल के जो बहुत ही कॉम्प्लेक्स एक स्ट्रक्चर है उसको हम ऑब्जर्व करके समझ सके, क्योंकि उससे पहले तक electron microscope नहीं था, मतलब कि बहुत हाई पावर फोकसिंग पावर का microscope प्रेजेंट नहीं था, तो सिर्फ nucleus, protoplasm, cell मेम्ब्रेन ये सब चीज़ें ही दिखाई दे पा रही थी, पर सेल के अंदर जो और भी कॉम्प्लेक्स सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं, सेल ऑर्गेनेल्स मतलब सेल के अंदर जो सेल के डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं वो, तो ये सारी चीज़ें दिखाई नहीं दे पा रही थी, तो लोग उस पर स्टडी नहीं करते थे। लेकिन 1940 में जब electron microscope इन्वेंट हुआ, उसके बाद जो कॉम्प्लेक्स सेल ऑर्गेनेल्स होते थे उसके बारे में भी साइंटिस्ट ने, biologist ने पढ़ना शुरू किया और अब जा कर के हमें बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल्स के बारे में पता है, जो कि हम आगे इसी चैप्टर में फर्दर नेक्स्ट वीडियोस में पढ़ेंगे। सो गाइज, होप आपको ये सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया हो। फिर भी कोई डाउट रह गया हो, feel free to mention it in the comment box below, या फिर आप मुझे ईमेल भी कर सकते हो। मेरा ईमेल एड्रेस है Swarnshikha twenty eight at the rate Gmail dot com. अगर आपको किसी टॉपिक में, स्पेशली बायोलॉजी में या केमिस्ट्री या फिजिक्स में कोई डाउट है, आप कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइए, मैं कोशिश करूंगी कि उन टॉपिक्स पे भी मैं वीडियो बना सकूं। See you in the next video with some new topic. Till then, keep smiling. Have wonderful days. Thanks for watching and don't forget to hit the like button if you like the video. And अगर आप चाहते हो कि आपकी फ्रेंड्स भी ये सब कुछ पढ़ सके तो काइंडली अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बगल के बेल आइकन को प्रेस कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करते ही क्या होगा कि जैसे ही मैं नया वीडियो डालूंगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you.